हेलो गाईज वेलकम बैक तुमाय चैनल इससौफ कोड तो हम इस वीडियो में कि hml5 और css3 की कोडिंग करेंगे सो इस वीडियो में हम लोग टॉपिक लेंगे एचर मैक्स विद्ट मैक्स हाइड और ट्रांजिशन सो यह क्या होता है कैसे वार करता है हमरी hml सीरीज में तो हम इसको जानेंगे और इसके बारे में थोड़ी और जानकरी लेंगे है detentionまあ सो फऐस्ट अफल हमें क्या करना है फिस्ट अफल हमें स्टार्ट करने 10 कैसे स्टकर आपका अगर अगर आपिश्ट इंस्टॉल है आपके id में यह सापूस ब्रेकेट युणस कर रहे लिए उसमें क्या क्या ह Self प्... एक्स्लेमेशन मार्क ओके फिर बाद में टैब दबाईएगा टैब प्रेस करने के बाद डिरेक्ली यह पुरी कोड़ी शो कर देगा जो नॉर्मली कोड़िंग होती है बॉड़ी एड और एश्चेमल बनेगी ठीक है जो में हमारे एट्रिबीट्स होते है एश्चेमल स्रीव अब सो एच्चार का फूल वह मैं गाई बेसिकली होरीजॉंटल रूल ओके होरीजॉंटल हमारा कैसे वर करता है अब देखेंगे सपोस्ज मैंने लिया एच वन मैं कैप्स आफ करता हूं के एच वन एच वन एच वन में लिए तों इस इस दी लॉरम डाल रहे ता हूं लॉरम टैन ओके लॉरम टैन लिखने के बाद मैंने प्रेस किया टैब को तो उससे मेरे टैन वर्स क्रीड होगे वन ट्यू त्री फोर फाइच सेवन एट नाइन टैन आप देख सकते हैं तो एक ट्रिक है छोटी सी अगर आपके आइडी में एमेट इंस्टॉल है तो सब्सक्राइब करता हूं वापस से इसको पॉर्ट आफ करके गो लाइफ कर देता हूं कि हमको पूरा लाइफ देखता रहे हमारा रिव्यू रिलोड ना करना पड़े तो यह शो कर रहा है भी डिरेक्ली इसको क्लोज कर देते हैं वान करना कुछ इंफॉर्मिशन दे रहा है में अब एचार टैक की बारी आई है एचार टैक क्या वर्क करता है मैं आपको दिखाता है अब जाकर मैं एक लाइन शो करिये टेक्स के बाद तो वो शो कैसे करी हुई है होरिजेंडर रूल की वज़े से होरिजेंडर रूल का आप मतलब समझ सकते हैं उसका फुल फॉर्म आपको वह डिक्लायर करना कि वह रूबर क्या करता है जो कि रूल बताता है कि एक उपर कंटेंड हमारा अलग है और नीचे कंटेंड हमारा अलग है ओके तो यह दो हम लोग अगर हमको सेपरेटली एक कंटेंड बनाने मतलब जैसे कि मैंने एच्वन बनाया भी अब मैं बनाता हूं अब एस्टू मैं बनाता हूं एस्टू में डालता हूं लॉर्म लॉर्म लॉर सकते हैं कि एक दिए दो कंटेंट में लगे मतलब यह में पैचान सकता हूं कि यह लग पहला और यह दूसरा वाला अलग कंटेंड इन दोनें के पहले लेफ्ट होगा नहीं क्योंकि एकदम सेंटर में रहेगा और ना इसके आज बज़े को इस पेस है जो कि यह आलाइंड हो सके सो कोई भी ऐलायंड की वैल्यू देते यह उसके वर्क करने वाली नहीं तो इस पर एक वैल्यू और वर्क करती है जो है साइज अगर मैं size देता हूं size suppose मैं देता हूं इसको by default one चलती है मैं five देता हूं five से लेकि हम लोग one से लेकि ten तक दे सकते हैं इसकी size अब देख सकते हैं कि size slightly बढ़ गई है आपको देखनी रहां विडियो में कर में आपको दिखाता हूं कैसे ये बढ़िए देख सकते हुए पूरा ब्लाइक मेरी थिकनेस लाइन की बढ़ चुकी है जो की यह एचार की लाइन है अगर मैं तैन देता हूँ तो यह फिल सब्सक्राइब मैं टैन देता हूं तो यह लाइन अफकोस बड़ी हो जाएगी मोटी हो जाएगी इसकी थिकनेस पड़ जाएगी अब वन देता हूं तो यह छोटी रहेगी जैसी थी ओके गाइस यह एक्षार का बेसिकली फंचनल है तो लेट्स कम ओन इन दी नेक्स टॉपिक विच वन मैक्स विद मैक्स विदव मैक्संथ हमारे कैसे वर्क कर था करता मैं देखेंगे मेस क्लास मैं ले लिए इमेज की मैं हमेशा गाइस जो भी शॉट फॉर्म दे यूज कर रहा हूं जैसे कि मैं वापस से दिखाता हूं आपको एक बार मैंने क्या किया मैं डिव लिया डॉट मतलब डॉट क्लास होती है अगर हैस लेता हूं तो हैश आईडी बन जाएगा तो क्लास का मैं नाम के रख अगर टैप प्रेस नहीं करेंगे तो यह क्रेट नहीं होगा या फिर आप एंटर प्रेस कर दिजिएगा है सो इसमें इमेज लेता हूं आई एमजी सोर्स मैं लेता हूं मेरे पास इमेज औरेडी सेफ पढ़िए यहां पर यह इमेज नाम की ओके वह इमेज कौन सी देख ल यहां पर इमेज शो कर रहा है तो इमेज बहुत बड़ी शो कर रही है मेरे को बहुत बड़ी शो हो रही है तो इसमें में को इस्टाइलिंग देनी पड़ेगी मतलब तब जाके इमेज को छोटा होगा छोटी होगी इमेज तो इस्टाइलिंग में क्या दूँगा इमेज तो इमेज कलास में इमेज 1001 अएम जी अठ ling the okay उसमें में रखनी मेरी विद पाइड में इंड कि विंडो वह माधे इस से ओके विडिन एंग डी ताइड है कि इसका शोट फॉर्म क्या सकता है तो वीद में रख लेता हूं इसकी सपोज 200px और बात रही हाइट की हाइट रख लेता हूं मैं भी उसमें भी 200px ठीक है सेव करता हूं बस आप देख सकते हैं इमेज मेरी 200 स्कुर्ण में हो गई है तो यह इमेज को अब लिख सकते इसका डैसको बॉर्डर देंगा बॉर्डर कि बॉर्डर में इसको नहीं दूगा मैं बॉर्डर किसको दूगा भी आपका देख संसानुक्ल करो टूपी एक्स का सॉलीड में ब्लैक करना ओके ब्लैक करेगा वह ब्लैक पर यह कैसे शो कर रहा है इस तरफ शो कर रहा है अनुग कि पर अब मैं इसको क्या बोलूँगा कि मेरे मैक्स विद होनी चाहिए कि मैंक्स मेरी होनी चाहिए मैंने कितने लिए वह इमेंज की 300 तो मैं इसमें इसके मर्जी लेकिन वो मैक्स होगी उसके जारा टेक्स लिखता हूं जो कि मैं पैराफ बोलता हूं उसको अब पैराग्राफ में भी लॉरं डाल देते हैं लोग लॉरं में लॉरं 10 ठीक है सेव करो अब क्या हुआ मैंने मैकस दिये थाना तो यह और अगर में और लॉरम बढ़ाता हूं तर लॉरम में काम करता हूं पांच लाइन को के सेफ करता हूं कि अब देख सकते कि यह क्या जह मैं टैक्स लिख रहा हूं न। वह एकदम पर्टिकल पोविशन पर पर शो नहीं हो रहा है अगर में हट आना अपते कि प्रॉपरी यहां aur टो इसे एकडम होरीजांटल्टीम7S wellness function बनाना है तो उस section में कुछ लिखना है तो हम ऐसे max-fit बना कि उसमें टैक्स लिख सकते आप चाहिए इतना भी टैक्स लिखो पर यह इस तरफ नहीं जाएगा यह ओफ्लो नहीं करेगा ओफ्लो भी एक करेंगे कैसे करती है पर अभी हमें क्या करना है अभी हमने कुछ नहीं करना है हमको अगर एक कंटेंड बनाना है सपोज यह इमेज की मेरे को एक जानकारी देनी है इसकी डिटेल देनी कि यह और यहां पर यहां पर यहां पर उसकी डिटेल अगेरा प्राइस नाम यह सब अना तो मेरी वेबसेट आप मैं अपनी वेबसेट को खोल के दिखाया हूं कैसे मैं ने भी उसमें अपनी वेबसेट में ऐसी कोडिंग करिए और वर्ड दॉट इन लेट तो यह मेरी वेबसाइट है और वर डॉट इन तो आप देख सकते हैं मैंने इसमें ऐसी क्रियेट किया कुछ मैं आपको क्यों कशल सब्सक्रूह कर देख सकते कि यह तों लोगा एक बटन अन। इसे गरेट यह वंचन है तो मैंक साइड भी एसी वर्क करेगा अगर मैं साइड देता हूं लो मैंक साइड था हूं मैं सपोज 500 पी एक सोस्में क्या होगा वह एक अपना 500 पी एक से शेव किया मैंने 300px अब देख सकते गाइस 300px मैंने डाल तो यह क्या किया उसने पुरा कट लिलिया मतलब जो मैंने टैक्स लिखा है ना उसके ऊपर से उसने एक बॉडर लाइन क्रिएड कर दी तो यह अच्छा तो लग नहीं रहा है तो हमेशा मैंक्स हाइट क्या करना है तो मैंक्स हाइट ना इतने ही रहेगी बार्डर की ज्यादा नहीं होने वाली भले अब कितना भी टेक्स लिखो गड़ाता हूँ अब CR si यह काम करता हूँ झाप कापी करके है def safety मैं मैंस हाइड है पर जो मैरे बाइडर ने जो मेरी मैकस हाइड है किसके अकॉर्डिंग चलू रही है जो मैरे टेक्स्स्त उसके अकॉर्डिंग आगर मैं मैक scholarship हो जाएगा झो इसको बाइडर क्रॉस करना ही पड़ेगा हमारे टेक्स को क्योंकि अभी हमारा सकताई ना राइड जा सकता है ना रडॉटम जा सकता है हना तो मतलब लॉहां पर नी बाटर को जो हमने मैंस हइट दी यह बाटर की कि पहले आपने एक कि से विट लूट ओके तो आपको अगर ऐसा बनाना जैसे कि एक इधर प्रोडक्क की इमेज या तो फिर आपको कोई उसके बारे में उसके डिस्क्रिफिशन डिल वगएरा तो आप ऐसे भी कर सकते और इसको और राइट में भी हैँ आप Walker अ तका में करता हूं इमेज कर बताता हूं ठीक है कि अब मैं क्या करूंगा मैं ट्रांजिशन बताने के लिए करूंगा मेरे आइम जी कोई होवर करता है कि ध्यान दिजीए का मेरे आई एम जी पर कोई होवर करता है मतलग जबी भी कोई कर्षर रखता है उसके उपर जो माउस बोलते कर्षर को उसकी विद मैंने क्या दियो यह बाइड डिफॉर्ट ली जो चल रही है 300 पी एक्स उसको कर दो साड़े 300 पी एक्स मतलब 350 पी एक्स प्लस उसकी हाइट कि हाइट कितनी दियु यह मैंने बाइड डिफॉर्ट ली 200 पी एक्स तो उसको कर दो 250 पी एक्स ओके उसको सेव करता हूँ अब मैं करूंगा अब मैं कर्दर अपना इमेज के उपर लेके जा रहा हूं ठीक है तो क्या हो रहा है उसकी साइट बढ़ रही है अब हो क्या रहा है इदर अब देखो मैंने मैंक्स हाइट का अब देख सकते मैंक्स हाइट उतनी ही रहने वाली है कुछ बड़े की नहीं अब कुछ भी कर लो मतलब मैंक्स हाइट मैं होता है उसका function की मेरी हाइट तो वह हाइट बढ़ने नहीं वाली आपने इतनी हाइट दीए आप कुछ भी टैक्स डाल लो तो इसके लिए वह बढ़न नहीं रही है टैक्स बहले पर पूरा नीचे चले जाए उसको वह लेगा नहीं उसको क्रोस कर देगा तो अगर हम अभ कि यह बढ़ रहा है है तो हो क्या रहा है इदर मैं जैसी करदा रख रहा हूं तो यह तुरण suddenly मेरे को यह शो कर आगे आखे शो कर रहा है मुझे क्या करना है इसमें थोड़ा second gap लेना है अराम से दीरे से आके शो करे तो कैसे शो करेगा मैंने होवर में क्या करना है होवर में transition की value डालने है मतलब transition property यूज करने है transition में क्या होना चाहिए हम लोग कैसे उसकी input करेंगे all मतलब सब कुछ सारा all का मतलब यह होता है और 0.5 second का हमको चाहिए gap जैसी युचटा लंगा तो उसमें होवर करणे के बीच में ईवर करने के बीच में ऑके अब मैं जैसे इस इस पर करद हर रहता हूँ तो अब देख सकते कि एकदम सब्सक्राइब करें तो यह हमारा बेसिकली फंचन होता है ट्रांजिशन का सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा क्योंकि मैं जो भी वीडियो डालूंगा लेटेस्ट वह आपको जल्डी से कैच होए सो मिलते अगली वीडियो में लेट्स केच यू सून इन नेक्स वीडियो बाई